नमस्कार दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण वीडियो लेकर मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ। RSCERTCOURSE जो नब्बे दिवसीय course है, इस संबंध में इसकी प्रक्रिया क्या होती है, इस course को कैसे किया जाता है, इसके बारे में दो वीडियो पहले ही चैनल पर अपलोड हो चुके हैं। यह वीडियो यह जानने के लिए है कि यह course क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, यह किसके द्वारा करवाया जा रहा है। TRAINING करने के साथ ही दोस्तों हमें अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए भी हमेशा तत्पर रहना चाहिए, क्योंकि हम शिक्षक वर्ग से संबंधित हैं। राजस्थान online शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम अगस्त 2020। यह पूरा कार्यक्रम, पूरा मॉड्यूल किस प्रकार होगा, इस पीडीएफ के माध्यम से हम चर्चा करते हैं। यह जो course होता है उच्च प्राथमिक कक्षाओं के शिक्षकों के लिए नब्बे दिवसीय online course होता है। आप देख सकते हैं इसमें इग्नस का भी सहायता है, राजस्थान का और यूनिसेफ उसका भी इसमें योगदान है। RSCERT UNICEF और इग्नस एकेडमी के साझे प्रयास से बने राजस्थान online शिक्षक प्रशिक्षण course में आपका स्वागत है। यह course उच्च प्राथमिक यानी कि कक्षा छः से आठ की कक्षाओं में बेहतर शिक्षण करने के लिए आपकी क्षमताएं बढ़ाएगा। इस TRAINING के माध्यम से जब आप TRAINING कर लेंगे तो आपकी स्किल्स बढ़ जाएंगी, आपकी क्षमताएं बढ़ जाएंगी और उनका उपयोग जब आप रियल लाइफ में करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा सुधार देखने को मिलेगा। इस course के मुख्य उद्देश्य कौन-कौन से हैं? उच्च प्राथमिक स्तर के बच्चों के लिए उपयुक्त शिक्षण विधि की समझ। जो उच्च प्राथमिक के बच्चे होते हैं उनका सीखने का तरीका primary बच्चों से थोड़ा अलग होता है, उनकी तर्क शक्ति थोड़ी विकसित हो जाती है और वो चीज़ों को समझने लगते हैं। इसलिए उनको पढ़ाने के लिए, बेहतर समझाने के लिए हमें हमें तरीक़ों में थोड़ा सा बदलाव करना होगा, तो उसके लिए यह TRAINING है। कक्षा छः से आठ के लिए एनसीईआरटी की पाठ्य चर्चा, पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तकों की समझ। दोस्तों आप तो जानते ही हैं कि इस सत्र से course बदल चुका है। अब हमारे विद्यालय में एनसीईआरटी की पुस्तकें आएंगी, उनका जो सिलेबस होता है वो थोड़ा अलग होता है, तो उसी की समझ और TRAINING के लिए यह वीडियो बनाया गया है।
और ये सारा मॉड्यूल है, इसमें आपको एनसीईटी से संबंधित बातें आपको जानने को मिलेंगी। भाषा, गणित विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की शिक्षण विधि की समझ। जो भी हमारी भाषा, गणित विज्ञान और सामाजिक विज्ञान है, इस, इसमें अलग अलग प्रकार की शिक्षण विधियों का उपयोग किया जाता है। वो शिक्षण विधियाँ कौन कौन सी होती हैं, वो कैसे कार्य करती हैं और उनका इफ़ेक्ट बच्चों के ऊपर कैसे होता है, इस training के माध्यम से हमें ये सारी चीज़ें जानने का मौका मिलेगा। अब यह course किस प्रकार किया जाएगा, इसका स्ट्रक्चर क्या है, संरचना क्या है। इस course में छः मॉड्यूल हैं। दोस्तों, चूँकि यह नब्बे दिन का course है तो इसमें छः मॉड्यूल दे रखे हैं। उच्च प्राथमिक की कक्षाओं के लिए रचनावादी शिक्षण शास्त्र। रचनावादी शिक्षण शास्त्र क्या होता है दोस्तों? जो परंपरागत हमारा पढ़ाने का तरीका था या छात्र छात्राओं के पढ़ने का तरीका था, अब उसमें हमें कुछ रचनावादी दृष्टिकोण लाना पड़ेगा, कुछ असाइनमेंट के कार्य हमको करने पड़ेंगे, खेल खेल में उनको सिखाना पड़ेगा। साथ ही जो अन्य गतिविधियाँ हैं लेक्चरर के अलावा वो भी हमें करनी है। चार मुख्य विषयों की पाठ्य चर्चा, पाठ्यक्रम व अप्रोच। अब इस training में जो मुख्य विषय हैं उनकी जो पाठ्यक्रम पर चर्चा की जाएगी और अप्रोच से संबंधित बातें की जाएंगी। उच्च प्राथमिक की पाठ्य पुस्तकें टी एल एम प्लस ई सामग्री। देखो दोस्तों, अब ये टेक्नोलॉजी का युग है, अब धीरे धीरे हमारे विद्यालय में टेक्नोलॉजी का उपयोग होने लगा है, तो हमें पढ़ाई में भी इसका उपयोग करना है और किस प्रकार करना है, साथ ही साथ टी एल एम का उपयोग हम किस प्रकार कर सकते हैं, यह इस training के माध्यम से हमें जानने का अवसर मिलेगा। ये तीन मॉड्यूल हो गए। चौथा मॉड्यूल है उच्च प्राथमिक शैक्षिक आवश्यकताएं और पाठ्य योजना प्रथम। जो उच्च प्राथमिक की कक्षाएं होती हैं उनकी कौन-कौन सी ज़रूरतें होती हैं, कौन-कौन सी शैक्षिक आवश्यकताएं होती हैं। चूँकि यह कक्षा एक से पाँच के बच्चों के लिए जो होती हैं उनसे अलग होती हैं, उनकी आवश्यकताएं अलग होती हैं और बड़े बच्चों की आवश्यकताएं अलग होती हैं। तो इनमें डिफरेंस करने के लिए आपको समझाने के लिए मॉड्यूल बनाया गया है। इस प्रकार का मॉड्यूल आपको एक और दे, देखने को मिलेगा, पाठ्य योजना टू।
सीखना सुनिश्चित करना, आकलन, नियोजन और प्रबंधन। दोस्तों, जब हम बच्चों को पढ़ा देते हैं तो हमारा कार्य वहीं पर संपन्न नहीं हो जाता है। हमें यह सुनिश्चित करना होता है कि हमने जो पढ़ाया है बच्चे ने कितना ग्रहण किया है, क्या वो उस बात को सीखा है या आंशिक रूप से सीखा है, यदि नहीं सीखा है। यदि आंशिक रूप से सीखा है तो हम प्रयास के द्वारा उसको सिखा सकते हैं, अगर नहीं सीखा है तो उसके कारणों को जानने की हमें ज़रूरत है और उसका समाधान करके हम बच्चों को पढ़ा सकते हैं, उनकी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं और मुख्य धारा में उनको लाने का प्रयास कर सकते हैं। साथ ही साथ हमें आकलन करना होगा और नियोजन करना होगा, हमें योजना बनानी होगी और योजना के अनुरूप ही कार्य करना होगा और साथ ही बच्चों का जो पढ़ाई का मैनेजमेंट है उसका भी हमें ध्यान में रखना है। ये सारे कार्य किस प्रकार किए जाएंगे इस training के माध्यम से आपको बताया जाएगा। course का संचालन, एक मॉड्यूल को पूरा करने के लिए दो सप्ताह का समय होगा। प्रत्येक मॉड्यूल में छः सत्र हैं जिनमें 45 मिनट का online कार्य और 45 मिनट का ऑफलाइन कार्य। दोस्तों, ये training सिर्फ online की नहीं है, इसमें ऑफलाइन कार्य भी आपको दिया जाएगा जो करना है। कुछ कार्य आपको स्वयं करने हैं और कुछ समूह में चर्चा के बाद ही पूरे होंगे। राज्य और जिला स्तर पर मेंटर आपके सहयोग और सम्मेलन के लिए उपलब्ध होंगे। दोस्तों, इस training के लिए मेंटर बना दिए गए हैं जो राज्य स्तर पर होते हैं और जिला स्तर पर होते हैं। अगर आपको training में कोई समस्या आती है तो आप उनसे संपर्क कर सकते हैं, वो आपकी समस्याओं का समाधान करेंगे और आपका पूरा सहयोग करेंगे। course के समापन तक आपके पास निजी शिक्षक मैनुअल तैयार हो जाएगा। training के दौरान आपको बीच-बीच में बताया जाएगा कि आपको अपने कॉपी में, रजिस्टर में क्या करना है, ऑफलाइन कार्य क्या करना है। तो आप जब वो करते रहेंगे तो आपके पास में जब training समाप्त होगी तो पूरा मैनुअल तैयार हो जाएगा। समय सारणी अगस्त से नवंबर 2020। आप जानते हैं दोस्तों, लॉकडाउन चल रहा है, इसलिए ऑफलाइन training देना संभव नहीं था, इसलिए इस training का आयोजन किया गया है। यह training अगस्त से नवंबर 2020 तक चलेगी। अगस्त 2020 मॉड्यूल एक, उच्च प्राथमिक की कक्षाओं के लिए रचनावादी शिक्षण शास्त्र। ये अलग-अलग टाइम ड्यूरेशन के दौरान बता रखा है कि आपको किस किस प्रकार की training दी जाएगी। ऐसे ही सितंबर 2020 में जो मॉड्यूल दो होगा उसमें चार मुख्य विषयों की पाठ्य चर्चा, पाठ्यक्रम व अप्रोच के बारे में आपको training दी जाएगी।
सितंबर 2020 में तीसरा मॉड्यूल आएगा, उच्च प्राथमिक की पाठ्य पुस्तकें, टीएलएम और ई सामग्री सामग्री के बारे में training दी जाएगी। ऐसे ही अक्टूबर 2020 में चौथा मॉड्यूल, उच्च प्राथमिक शैक्षिक आवश्यकताएँ और पाठ्य योजना प्रथम। अक्टूबर 2020 में मॉड्यूल पाँच आएगा, उच्च प्राथमिक शैक्षिक आवश्यकताएँ और पाठ्य योजना द्वितीय। ऐसे ही नवंबर 2020 में मॉड्यूल छः आएगा, सीखना, सुनिश्चित करना, आकलन, नियोजन और प्रबंधन। और नवंबर 2020 में जब छः मॉडल आने के बाद में आपकी training कंप्लीट हो जाएगी, आप इसके द्वारा बहुत कुछ सीख सीख चुके होंगे। तो ये एक वीडियो था जिसमें RSCERTCOURSE जो नब्बे दिवसीय है, छः मॉड्यूल हैं इसमें, इसके बारे में सिर्फ जानकारी के लिए यह वीडियो बनाया गया है। और ये इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य इतना ही था कि हम जो course कर रहे हैं, training कर रहे हैं, उसे, उसकी हमें पूरी नॉलेज होनी चाहिए। अब training करनी कैसे है, तो इसके लिए आप मेरे चैनल में दो वीडियो बना रखे हैं, वो वीडियो आप देख सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस है, आप उसको देखने के बाद आसानी से अपनी training पूरी कर सकते हैं। फिर भी कोई समस्या आती है तो आपका स्वागत है, आप कमेंट बॉक्स में समस्याएँ लिखिए, हम आपस में चर्चा कर कर किसी न किसी समाधान पर अवश्य पहुँचेंगे। यह वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो, तो आप लाइक करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।